Hello everyone, once again welcome back to my channel. हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक और नई लव स्टोरी के साथ। तो ये जो कहानी है वो है एक ऐसी लड़की की जिसकी बहन उसे तो धोखा देती है, लेकिन उसका बॉयफ्रेंड भी उसे धोखा देता है। लेकिन कहते हैं ना कि जब लाइफ में कुछ बहुत बुरा होता है तो वो कुछ बहुत अच्छा ही होने के लिए होता है। तो ऐसा ही सेम हमारी स्टोरी में भी होता है, जहाँ हमारी फीमेल मेन लीड को चारों तरफ से बस धोखा मिल रहा था। इतने में ही उसकी लाइफ में एंट्री होती है एक लॉयल प्रिंस की, जो उसका ध्यान हमेशा रखता है। तो ये ड्रामा बहुत ही अच्छा ड्रामा है। So I request you guys कि आप सभी इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना भी। सो ज़्यादा समय को बर्बाद ना करते हुए फटाफट से इस ड्रामे को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ड्रामे की शुरुआत होती है हमारी फीमेल मेन लीड से, जो कि वेडिंग ड्रेस पहनकर अपनी वेडिंग से भाग रही होती है। जब वो लिफ्ट के अंदर जाने वाली होती है तभी लिफ्ट बंद होने वाली होती है, इसलिए वो उसे अपने हाथ से उसे खोल देती है। और लिफ्ट के अंदर कोई और नहीं होता है बल्कि हमारे इस ड्रामे का मेन लीड जिसका नाम की लू है वो होता है। शिन्ये जैसे ही उसे देखती है तो उसके पास आती है और उसके बाद उसकी आंखों पे देखने लग जाती है। लू को समझ में नहीं आता है कि ये लड़की कौन है और आखिरकार उसके इतने क्लोज आने की कोशिश क्यों कर रही है। लू जब ये सारी चीजें सोच रहा होता है ना, इतने में ही वो उसके पास आती है और उसके बाद उसको किस कर लेती है। मिस्टर लू जो कि शहर का नंबर वन बिजनेसमैन था, जिसने आज तक लड़कियों की तरफ देखा भी नहीं था, वो एक सडनली एक लड़की को इस तरीके से किस करता हुआ देखकर अपने आप को काफी ज्यादा नर्वस हो जाता है। बट इधर से ही हमें पास का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर शिन्ये को उसकी बहन बोल रही होती है कि तुम अपनी लाइफ में बिल्कुल भी हैप्पीनेस डिजर्व नहीं करती हो, क्योंकि तुम हमेशा दुख झेलने के लिए बनी हुई हो। तभी उसकी नज़र अपने बॉयफ्रेंड पर भी पड़ती है और यहीं पर ही हमें पता चलता है कि उसकी बहन और उसके बॉयफ्रेंड का एक दूसरे के साथ चक्कर चल रहा था और वो उसे मारना चाह रहे थे, वो भी उसकी शादी के दिन, ताकि वो ये सच्चाई किसी को भी ना बता सके। वो दोनों के दोनों उसे टॉर्चर कर रहे होते हैं। तभी उसकी बहन उसे ज़बरदस्ती ड्रिंक करने के लिए बोलती है। शिन्ये उसे मना करती है, लेकिन वो उसकी एक बात भी नहीं समझती है और उसे ज़बरदस्ती ड्रिंक कराने लग जाती है। इतना ज़्यादा ड्रिंक करने की वजह से वो नीचे ही बेहोश हो जाती है। तो उधर ही उसका बॉयफ्रेंड भी उसे धक्का मार देता है। जब इतना सब कुछ करके भी उनका मन नहीं भरा था, इतने में ही शिन्ये की बहन उससे बोलती है कि देखो तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने आज तक तुम्हें टच तक नहीं किया है और मेरे साथ इंटीमेट होने की कोशिश कर रहा है, बेचारी तुम्हारी तो किस्मत ही बेकार है। इसी तरीके से वो दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ रोमांस करने लग जाते हैं, वो भी शिन्ये के सामने। बेचारी शिन्ये को इस बात का गम नहीं था कि उसका बॉयफ्रेंड उसे धोखा दे रहा था। गम इस बात का था क्योंकि जिस इंसान पर उसने अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा भरोसा किया था वो ही उसके साथ ऐसा कर रहा था। फ़ोन कॉल के चलते उसके बॉयफ्रेंड को वहां पर से जाना पड़ता है, लेकिन वो अपने एक आदमी को शिनिये का ध्यान रखने के लिए बोलता है ताकि वो वहाँ पर से भाग ना जाए। इस तरीके से जैसे ही वो आदमी वहाँ पर एंटर होता ना, तभी बेचारी शिनिये तो वहाँ पर से भाग जाती है। और यहीं पर से वो किसिंग सीन आगे फॉरवर्ड होता है, जहाँ पर वो मिस्टर लू को किस कर लेती है। फिर क्या था, वो ज़बरदस्ती उसके साथ जाने लग जाती है जहाँ वो जाता है। इसी तरीके से वो उसके साथ रूम में जाकर रोमांस करने लग जाती है। लू उसे समझाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, लेकिन वो उसकी एक बात भी नहीं मानती है। उसे तो ऐसा लगता है कि जो लड़का उसके सामने है वो उसका बॉयफ्रेंड है और रूठे हुए बॉयफ्रेंड को मनाने के लिए वो ये सारी चीज़ें कर रही होती है। लू उससे बोलता है कि ठीक है, अगर तुम्हें मेरी बात नहीं माननी है तो अब जो भी कुछ होगा उसकी रिस्पॉन्सिबल सिर्फ तुम होगी। और इसी तरीके से यहीं पर ही हमारा ये सीन कट होता है। थोड़ी देर बाद जैसे ही उसकी आंखें खुलती है तो वो देखती है कि उसके सामने कोई और नहीं बल्कि मेरे शहर का नंबर वन बिजनेसमैन लेटा हुआ है। तो इन सारी चीज़ों को देखने के बाद वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है। एंड यहाँ पे तक तो सब कुछ फिर भी ठीक था, लेकिन चिन्नी ने एक खबर सुन रखी थी कि जो मिस्टर लू था वो बहुत ही लड़की बाज था, यानी कि आते जाते हर लड़की पर लाइन मारता था। इसलिए तो उसने उसकी इज्जत लूटने की भी कोशिश की। देन वो वहाँ पे से भाग जाती है। भले ही उसको रात का कुछ भी याद नहीं था, लेकिन मिस्टर लू को तो सारी बातें याद थी। वो अपने मैनेजर को बोलता है कि किसी भी हालत में उस लड़की का पता करो, मुझे वो लड़की चाहिए। देखते ही देखते मैनेजर को उसकी लोकेशन भी मिल जाती है और हम देखते हैं कि वो एक हॉस्पिटल में गई हुई होती है। फिर क्या था, उसका पीछा करते करते लू भी वहां पहुंच जाता है। तो उधर ही चेकअप के दौरान चिनिये को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है और किसी और के बच्चे के साथ नहीं बल्कि मैं लू के बच्चे के साथ। वो सोचती है कि पता नहीं क्या हो गया, बिल्कुल भी उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तभी डॉक्टर भी होती है, वो उसे बोलती है कि उसे अपने बच्चे का ध्यान रखना पड़ेगा बिकॉज वो थोड़ा सा वीक है। तो शिन्नी उससे बोलती है कि ठीक है। इतने में ही उसके सामने वहाँ पर मिस्टर लू आ जाता है। वो उसे देखकर वहाँ पर से भागने की कोशिश करती है, लेकिन बचकर कहाँ जाती, क्योंकि पूरे शहर में दूर दूर तक तो लू की ही पहचान थी। फिर क्या था, लू उसे बोलता है कि तुमने पहले मुझे सेड्यूस किया और अब मेरे बच्चा जब तुम्हारे पेट में है तो तुम उसे मरवाना चाहती हो, बड़ी ही घटिया किस्म की लड़की हो तुम। देखो मुझे कुछ नहीं पता है, तुम्हें मेरी कॉन्ट्रैक्ट वाइफ बनना पड़ेगा तो बनना ही पड़ेगा। एक बार इस बच्चे को पैदा कर कर मुझे दे दो, उसके बाद तुम मेरी लाइफ से जहाँ भी जाना चाहती हो तुम जा लेना, मुझे तुमसे कोई भी मतलब नहीं है। भले ही शिनिये ने मिस्टर लू के साथ टाइम स्पेंड किया था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि वो उन्हें पसंद करती थी और जो चीज़ उसे पसंद नहीं थी वो चीज़ तो वो कभी करती भी नहीं थी। इसलिए वो उसके कॉन्ट्रैक्ट पेपर को फाड़ कर उसके मुंह पर ही उड़ा देती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि मुझे तुम्हारी कॉन्ट्रैक्ट वाइफ नहीं बनना है, बाहर में जाओ। तो उधर ही शिनिये की स्टेप मॉम और उसकी बेटी हुआन दोनों के दोनों साथ में होते हैं और शिनिये का सारा सामान घर से बाहर फिकवा रहे होते हैं। शिनिये वहां पर आती है और उसके बाद उनसे कहने लग जाती है कि आखिरकार आप ये क्या कर रहे हैं। वो शिनिये का ही नहीं बल्कि मैं उसकी मॉम का भी सारा सामान बाहर फिकवा रहे होते हैं। शिनिये उनसे बोलती है कि आप ऐसा क्यों कर रही है। तभी उसकी स्टेप मदर बोलती है कि तुम शायद भूल गई हो कि इस घर की नई बहू मैं हूँ, तो इसलिए इस घर पर हक भी मेरा बनता है और इस घर पर कौन रहेगा कौन नहीं मैं ही डिसाइड करूंगी।
इसी तरीके से वो उसकी मॉम की तस्वीर को भी नीचे फेंक देते हैं, जिसके बाद हुआन उसकी मॉम की तस्वीर पर पैर रखकर कहने लग जाती है कि अपनी मॉम की यादें और अपने आप को इस घर के आसपास भी मत भटकने देना, वरना ये सब तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा बुरा होगा। वो बोलती है कि मेरी मॉम की तस्वीर से पैर हटाओ, लेकिन वो दोनों उसकी एक बात भी नहीं सुनते हैं और इसी तरीके से वहाँ पर से उसे अकेले छोड़कर चले जाते हैं। बेचारी शिन्ये के पास ना तो घर था और ना ही खाने के लिए खाना। अब वो कहाँ जाती है उसे खुद समझ में नहीं आ रहा था। बेचारी बर्फ के नीचे अपनी मॉम की तस्वीर को पकड़ कर बैठी हुई होती है। तभी वहाँ पर छाता लेकर एक नौजवान की एंट्री होती है और ये कोई और नहीं है बल्कि मी मिस्टर लू है। मिस्टर लू उसके पास आता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि मुझे एक बच्चे की ज़रूरत है और तुम्हें एक सहारे की। जिस जिसने तुम्हें धोखा दिया है मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ मैं उसका बदला लेने में तुम्हारी मदद करूँगा। तो अब क्या तुम मेरी कॉन्ट्रैक्ट वाइफ बनने के लिए तैयार हो? इस टाइम पर शिन्ये को एक सहारे की ज़रूरत थी, इसलिए वो मिस्टर लू पर बिना कुछ सोचे समझे भरोसा करने के लिए तैयार हो जाती है और उसके बाद उससे कहती है कि ठीक है, मैं तुम्हारी कॉन्ट्रैक्ट वाइफ बनने के लिए तैयार तो हूँ, लेकिन इसके बदले में तुमको मेरा बदला लेने में मेरी मदद करनी पड़ेगी। मैं उन सभी से बदला लूंगी जिन्होंने मुझे आज तक परेशान किया है। मिस्टर लू उसका हाथ पकड़ता है और उसके बाद उससे कहता है चलो फिर किस बात की देरी है। इस तरीके से उसे अपने कोट से कवर कर लेता है और कुछ इसी तरीके से सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें शिनी दिखाई जाती है। फाइनली वो मिस्टर लू से शादी करने के लिए तैयार हो जाती है, इसलिए उसने वेडिंग ड्रेस पहनी हुई होती है। मिस्टर लू उसके पास आता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। इतने में ही वहाँ पर उसके बॉयफ्रेंड की भी एंट्री होती है जिसका नाम कि जैक होता है और यही तो शिनी का बॉयफ्रेंड भी था और लू इसका अंकल था, यानी कि ये दोनों पहले से ही रिलेशन में थे। जैक बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता है अपनी आंट को देखने के लिए, इसलिए उनसे कहता है कि मुझे देखना है, लेकिन मैनेजर मना कर देता है। वो जैसे तैसे करके बहाना मारकर उसे धमका कर अंदर चला ही जाता है। फिर क्या था, जैसे ही वो शिन्ये को देखता है तो उसके बाद उसको उसे देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो उससे कहने लग जाता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो बदतमीज लड़की, तुम मेरी आंट नहीं हो सकती हो, आखिरकार तुम लू से शादी कैसे कर सकती हो, तुम लू से शादी नहीं कर सकती हो, मैं तुमको कभी भी उससे शादी नहीं करने दूंगा। इसी तरीके से वो शिन्ये को परेशान करने लग जाता है। शिन्ये उससे बोलती है कि यहाँ से बाहर चले जाओ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, आज मेरी वेडिंग है और मैं इस तरीके से अपने एक्स बॉयफ्रेंड से बात कर रही हूँ और वो भी तुम जैसे इंसान से तो दूर ही रहना बेहतर है। जब वो उसे इसी तरीके से डांट रहा होता है, उसे एक थप्पड़ ही मारने वाला होता है, तभी पीछे से लू आ जाता है और उसका हाथ पकड़कर उसे धक्का दे देता है। जैक उसे बोलता है कि आप ये क्या कर रहे हैं, आप इस लड़की की असलियत जानते भी है कि ये कौन है, ये बहुत ही बेकार लड़की है। लू उसको बोलता है कि अपने काम से मतलब रखो, मेरे काम में दखलबाजी मत करो, मैं इसी से शादी करूंगा और तुम मुझे कोई नहीं होते हो बताने वाले कि मैं क्या करूं और क्या नहीं, छोटे हो छोटे बनकर रहो। जैक को उनकी बातों को सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो लू की शादी शिन्ये के साथ बिल्कुल भी किसी हालत में नहीं होने देना चाहता था, इसलिए वो उसकी बहन हुआन को कॉल लगाता है और उसके बाद उन दोनों को अलग करने की ये दोनों साजिश करने लग जाते हैं। तो उधर ही फाइनली शिनिये की पूरी जिंदगी अब बदलने वाली थी, क्योंकि उसे अपनी लाइफ में एक राइट पार्टनर जो मिल गया था। आज उसका वेडिंग डे था। वो वेडिंग ड्रेस पहनकर हल्की हल्की लू के सामने जा रही होती है और सोच रही होती है कि जितना तुम सभी ने मुझे परेशान किया ना, टाइम आ गया है तुम्हारे लिए बदला लेने का। मैंने तो तुमसे बदला लेने की उम्मीद ही खो दी थी, लेकिन मिस्टर लू ने वहाँ पर आकर सारी चीज़ें बदल दी। और ये सारी चीज़ें देखने के बाद शिनिये बहुत ज़्यादा खुश होती है और उसके बाद अपना हाथ लू के हाथों पे देती है। इस तरीके से लू उसे रिंग पहनाता है, जिसके बाद वो दोनों के दोनों एक दूसरे के लिए कमिटेड हो जाते हैं। जब दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ इस तरीके से टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं, इतने में ही वहाँ पर एंट्री हो जाती है जैक की और उसकी बहन हुआन की। वो दोनों के दोनों वहाँ पर आते हैं और उसको कुछ फोटोज दिखाते हैं, जिसमें शिनिये हॉस्पिटल के बाहर पर बैठी हुई होती है। तभी जैक मिस्टर लू से कहता है कि आपको पता है कि जिस लड़की से आप शादी करने वाले हैं वो ऑलरेडी प्रेग्नेंट है और ना जाने किसके बच्चे की माँ बनने वाली है, और आप ऐसी लड़की से शादी करेंगे तो सोचो हमारी फैमिली की क्या इमेज रह जाएगी। अगर आपको मेरी बातों पर भरोसा नहीं है तो मैं आपको रिपोर्ट्स भी दिखा देता हूँ। तो जैसे ही लू उनकी बातें सुनता है ना, तो उसके बाद उससे कहने लग जाता है तो इसमें कौन सी नई बात है, मुझे तो ये पता है, और इसके पेट में जो बच्चा है वो किसी और का थोड़ी ना है, वो तो मेरा ही है। इस बात को सुनने के बाद जैक एकदम हैरान हो जाता है और उसके बाद कहने लग जाता है कि कब से आप दोनों एक दूसरे के साथ इस तरीके से रिलेशन में थे। लू से बोलता है कि मैं तुम्हें बताना ज़रूरी नहीं समझता हूँ और अपने काम पर ध्यान दो, इस तरीके से दूसरों की लाइफ पे इतना इंटरफेयर क्यों कर रहे हो, दूसरों के कैरेक्टर पर उंगली उठाने से पहले अपना कैरेक्टर देखो। इसी तरीके से जब जैक की बदनामी हो रही होती है तो शिन्ये उसी पल को याद करती है जब उसकी बहन और उसके बॉयफ्रेंड उसे इस तरीके से उसी के सामने धोखा दे रहे थे और अब बारी आ गई थी जैक से बदला लेने की, इसलिए सबके सामने उसे बेइज्जत करने के लिए मिस्टर लू कहता है ये जो लड़का मेरी वाइफ के लिए इतना सब कुछ कह रहा है इसकी सच्चाई तो मैं आप सभी को बताता हूँ। इसी तरीके से वो सभी को अपना फ़ोन ऑन करने के लिए बोलता है, जिसमें जैक की वीडियो होती है हुआन के साथ और वो दोनों उस वीडियो पे रोमांस कर रहे होते हैं और जहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरीके से वो शिनिये को धोखा दे रहे थे वो सारी चीज़ें भी उस वीडियो में रिकॉर्ड हो रखी थी। जैसे ही जैक ये सारी चीज़ें देखता है तो वो बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और लू के ही पास जाकर उससे कहने लग जाता है कि इस दो कौड़ी की लड़की के लिए तुम मुझसे बदला लेना चाह रहे हो और मेरी इस तरीके से बदनामी कर रहे हो, मैंने कभी भी नहीं सोचा था। वो उसे मारने के लिए जाने वाला होता है, तभी लू सामने आ जाता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि अब ये मेरी वाइफ है तो इसके ऊपर उंगली उठाने से पहले सौ बार सोचना, और जो गलती तुमने की है ना उसकी सज़ा तुम्हें सभी के सामने मिलेगी, क्योंकि तुमने एक लड़की की पूरी ज़िंदगी बर्बाद करने की प्लानिंग कर रखी थी। और इसी तरीके से जो जैक होता है वो उससे माफ़ी मांगने लग जाता है। बट मिस्टर लू बहुत बोल्ड था, वो कभी भी किसी की माफ़ी नहीं सुनता था अगर उसने गलती कर दी तो, इसलिए वो उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है सभी के सामने।
Then scene shift होता है जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि मिस्टर लू पे भी खुद भी चोट लग जाती है। फिर क्या था, शिन्ये उसके पास आती है। मैनेजर उसे बोलता है कि मैं दवाई लेकर आता हूँ। शिन्ये उससे कहती है कि अब इसकी वाइफ मैं हूँ, तो इसीलिए आपको मेरे हस्बैंड की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर मैं हूँ उसका ध्यान देने के लिए। तो मिस्टर लू उससे बोलता है कि ज़्यादा ही वाइफ नहीं बन रही तुम मेरी। शिन्ये उससे बोलती है कि बनना तो पड़ेगा ही ना, आखिरकार शादी हो गई है हमारी। तो इसी तरीके से थोड़ी देर बाद वो दवाइयाँ लेकर आते हैं और उसके बाद शिन्ये अपने हाथों से मिस्टर लू पर वो दवाइयाँ लगाने लग जाती है, जिसके बाद मिस्टर लू को बहुत ही अच्छा लगता है। जितनी केयर शिन्ये उसकी करती थी, इतनी केयर आज तक उसकी लाइफ में किसी ने भी नहीं की थी, इसलिए वो बहुत ज़्यादा खुश था। शिन्ये उससे बोलती है कि तुम पर यह चोट मेरी वजह से लगी है, इसलिए मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। मिस्टर लू उससे बोलता है कि तुम्हें माफ़ी मांगने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो कुछ भी मेरे भाई ने किया था उसकी वजह से वो ये सारी चीज़ें डिजर्व करता था। तो शिन्ये उसे thank you बोलती है और उसके बाद उठकर जब वहाँ पर से जाने वाली होती है तभी मिस्टर लू उसको इशारा कर कर अपनी तरफ बुलाता है। जैसे ही शिन्ये उसके पास जाती है तो उसके बाद वो उसका हाथ पकड़ता है और उसको अपनी गोद में बैठा देता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुमने कहा कि तुम मेरी वाइफ हो, तो क्या तुम सच में मुझे हस्बैंड की तरह ट्रीट करती हो? तो शिन्ये उसे बोलती है कि हाँ। उसकी बातों को सुनने के बाद जो मिस्टर लू होता है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है तो फिर आज से तुम मेरी सच में वाइफ हो और मैं तुम्हारा हमेशा ध्यान रखूँगा, तुम्हें कभी भी किसी चीज़ की परेशानी नहीं होने दूंगा। इसी तरीके से वो उसके क्लोज आता है और उसके बाद उसको किस करने लग जाता है। इसी तरीके से धीरे धीरे दोनों का ही बॉन्ड बहुत ही अच्छा होता जाता है और वो दोनों के दोनों एकदम अच्छे हस्बैंड वाइफ की तरह रहने लग जाते हैं। लेकिन कहानी यहीं पर ही ख़त्म नहीं होती है, बल्कि ये शांति तो तूफान से आने वाली पहले की शांति थी। तो तभी हम देखते हैं कि जो मिस्टर लू होता है वो उसके हाथ में उसे रिंग पहनाता है और उसके बाद उसे बोलता है कि ये रिंग तुम पर बहुत अच्छी लगती है, इसलिए इसे कभी उतारना मत। शिन ये प्रेग्नेंट थी और वो कुछ काम नहीं कर सकती थी, इसलिए गुड हस्बैंड बनकर मिस्टर लू घर के सारे काम कर रहा होता है। इतने में ही शिन ये पीछे से आती है और उसे गले लगा लेती है। दोनों की ज़िंदगी इस तरीके से हंसी खुशी के साथ बीतती रहती है। मिस्टर लू बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था क्योंकि उसका बच्चा इस दुनिया में आने वाला था। वो दोनों के दोनों तो उसका नाम भी सोचने लग जाते हैं। पर जब ज़िंदगी इतनी हसीन चल रही होती है, इतने में ही शिन्ये के सामने एक सच्चाई आती है, जहाँ पर वो एक रूम में जाती है और उस रूम में उसे मिस्टर लू ने जाने के लिए मना कर रखा था, लेकिन उसकी इजाज़त के बिना ही वो उस रूम में चली जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि चारों तरफ दीवारों पर एक लड़की की फ़ोटो लगी हुई है। उसको समझ में नहीं आता है कि आखिरकार ये लड़की कौन है और मिस्टर लू ने इस तरीके से उसकी फ़ोटो छुपाकर क्यों रख रखी है। जहाँ उसे ये लग रहा था कि मिस्टर लू बहुत ही ज़्यादा लॉयल है, उधर ही उसके सामने उसकी एक सच्चाई आ गई थी और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। उसे समझ में नहीं आता है कि उसे मिस्टर लू पे भरोसा करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। इतने पे ही वहाँ पर मिस्टर लू की एंट्री हो जाती है और जिस इंसान ने आज तक कभी भी उससे ऊंची आवाज़ में बात नहीं की थी, आज वो उस पर चिल्ला रहा था। शिन्ये उससे बोलती है कि कौन है ये लड़की और आखिरकार तुमने मुझसे ये फ़ोटो छुपा कर क्यों रखी थी। मिस्टर लू उससे बोलता है कि इस कमरे में आने के लिए मना किया था ना मैंने तुम्हें, तो तुम इस कमरे में आखिरकार क्यों आई।
शिनी उससे बोलती है कि समझ गई, तुम भी मुझे धोखा दे रहे हो ना मेरे एक्स बॉयफ्रेंड की तरह। मिस्टर लू उससे बोलता है कि फालतू की बकवास बंद रखो, ये पूरा पास्ट है, मैं तुम्हें नहीं बताना चाहता हूँ इसके बारे में। शिनी उसे बोलती है कि अगर तुम अपने पास्ट को भुला ही नहीं पाए तो आखिरकार तुम्हें मुझसे शादी करने की क्या ज़रूरत थी और इतने मीठे मीठे सपने दिखाने की भी। आखिरकार तुमने भी मुझे धोखा दे दिया ना। उसकी बातों को सुनने के बाद मिस्टर लू उससे बोलता है कि अपनी फालतू बकवास बंद रखो, तुम भूल गई कि मैंने तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। जैसे ही ये बच्चा इस दुनिया में आ जाएगा तो उसके बाद तुम्हारी इंपॉर्टेंस मेरी लाइफ में ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि तुम मेरी कॉन्ट्रैक्ट वाइफ हो, रियल वाइफ नहीं। तो उसकी बातों को सुनने के बाद शिनी एकदम उदास हो जाती है और उसके बाद उसे कहना चाहती है कि दिखा दी तुमने मुझे अपनी सच्चाई। इसी तरीके से वो वहाँ पर से जाने लग जाती है, लेकिन तभी मिस्टर लू उसका हाथ पकड़ता है और उसके बाद उसे रुकने के लिए कहता है। शिनी को इतना गुस्सा आता है कि वहाँ पर जितनी फोटो होती है वो सारी फोटोज को फाड़ देती है। लू उसको बोलता है कि तुम्हारा दिमाग कुछ खराब हो गया है क्या, आखिरकार तुमने ये क्यों किया, तुम जानती भी हो कि तुमने ऐसा करके मुझे कितना ज़्यादा हर्ट किया है। तो तभी शिनी उससे बोलती है कि तुमने मुझे धोखा देकर जो हर्ट किया है, मेरी फीलिंग्स का कोई भी मोल नहीं है। मिस्टर लू को उसकी बातों को सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो उसका गला पकड़ देता है और उसके बाद उसे कहता है कि तुम्हें ये सब करने की परमिशन किसने दी। इतने में ही शिनी उसे एक थप्पड़ लगाती है और गुस्से में ही वहाँ पर से बाहर चली जाती है। अब शिन वो घर भी छोड़कर आ तो जाती है, लेकिन उसे समझ में नहीं आता है कि आखिरकार वो कहाँ जाए। वो रोड पर इसी तरीके से भटकती रहती है और आज उसका दिल सच में बहुत ज़्यादा उदास था, क्योंकि जिस इंसान पर उसने भरोसा करने की कोशिश की थी उसे ऐसा लग रहा था कि उसने भी उसे धोखा दे दिया है। एक उम्मीद और कुछ खुशियाँ तो उसकी लाइफ में आई थी और उसे ऐसा लग रहा था कि वो उन, उस खुशियों के लिए भी नहीं बनी हुई है। जितना अच्छा वो इस अपने सफ़र को सोच रही थी वो कुछ उतना भी अच्छा नहीं था। सब चीज़ें बर्बाद होने लग गई थी। वो रोते हुए भाग कर वहाँ पर से जा रही होती है। तभी वहाँ पर तेज़ी से एक कार आती है जो उसे टक्कर मार कर चली जाती है। बेचारी वहीं पर बर्फ़ में गिर जाती है और नीचे पूरा खून ही खून हो जाता है। उसे बचाने के लिए वहाँ पर कोई भी नहीं आता है। वो सभी से रिक्वेस्ट करती है कि मुझे मरने दो लेकिन मेरे बच्चे को बचा लो, बट वो कार वाला भी बचाने के लिए नहीं आता है क्योंकि वो तो खुद ही उसकी बहन हुआन ने उसे भेजा हुआ था। मिस्टर लू को शिनी की बहुत ज़्यादा फिक्र हो रही होती है। वो उसे ढूंढते हुए जब रास्ते पे जा रहा होता है तभी वो शिनी को देखता है, वो वहीं पर ही पड़ी हुई है, पूरी खून से लथपथ हो रखी है। इसी तरीके से मिस्टर लू उसे उठाता है और उसके बाद उसको हॉस्पिटल में लेकर जाता है। मिस्टर लू को खुद पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं उसकी इस हालत का जिम्मेदार वो है। और इसी तरीके से शिन ये आज मरने की कागार पे है और साथ ही साथ उसका बच्चा भी। मिस्टर लू को इन सारी चीज़ों को देखने के बाद बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो ज़ोर से अपने हाथ को दरवाजे पर पटकते हैं और उसके बाद उन्हीं पलों को याद करने लग जाते हैं जब उन्होंने शिन्ये के साथ इतने प्यारे प्यारे पल बिताए थे। कितने खुश थे वो दोनों साथ में, लेकिन दोनों के प्यार को नज़र लग गई थी। इसी तरीके से मिस्टर लू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो अपने मैनेजर से बोलता है कि जिस किसी ने मेरी बीवी के साथ ये सब किया है उस इंसान का पता लगाओ और घसीट कर उस इंसान को मेरे पास लेकर आओ। उसे जितना गुस्सा उस कार वाले पर आ रहा था उतना ही गुस्सा खुद पर भी आ रहा था कि क्यों वो इस तरीके से आखिरकार शिन्ये पर चिल्लाया।
अगर वो उसके साथ इस तरीके से बिहेव नहीं करता तो वो घर से भी नहीं जाती, और अगर वो घर से नहीं जाती तो उसका एक्सीडेंट भी नहीं होता। तो उधर ही हमें उसकी बहन हुआन दिखाई जाती है जो शिन्ये को इस हालत में देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है और उसके बाद जैक को कॉल लगाकर उसको एक खुशखबरी देती है कि फाइनली इन दोनों के बीच में दूरियां आ गई है और शिन्ये बेड पर लेटी हुई है, यानी कि कुछ दिनों में उसकी मौत हो जाएगी और उसके बाद मिस्टर लू एकदम अकेला हो जाएगा। उन दोनों का प्लान सक्सेसफुल हो चुका है। तो उधर ही जब तक शिन्ये को होश नहीं आता है तब तक मिस्टर लू बाहर पर ही खड़ा हुआ होता है। डॉक्टर जैसे ही बाहर पर आता है तो डॉक्टर उनसे कहने लग जाता है कि उस लड़की की और उसके बच्चे की दोनों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, दोनों में से हम सिर्फ एक को बचा सकते हैं। मिस्टर लू उनसे कहता है कि अगर पॉसिबल है तो दोनों को बचा दीजिए, और अगर दोनों में से अगर आपको एक को ही बचाना है तो प्लीज़ पहले शिन्ये को बचा दीजिए। तो इसी तरीके से डॉक्टर उसकी बातों को मानकर अंदर चले जाते हैं। तभी उसे बताते हैं कि शिन्ये को ब्लड की ज़रूरत भी है और हॉस्पिटल में ब्लड ख़त्म हो गया है, जिसकी वजह से मिस्टर लू ही उसे अपना ब्लड देता है और शिन्ये को तो इस बारे में कुछ भी पता नहीं होता है। तो उधर ही सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि जब तक शिन्ये को होश नहीं आ जाता तब तक लू वहीं पर ही बैठा हुआ था और वहाँ पर बैठकर सोचने लग जाता है कि वो इस तरीके से शिन्ये को अकेले छोड़कर नहीं जा सकता है क्योंकि उसकी जान को खतरा है। और इसी तरीके से वो अपने मैनेजर से बोलता है कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम इसका ध्यान रखना, और जब मैं यहाँ पर ना रहूँ तब तो बहुत ही ज़्यादा चौकन्ने रहना क्योंकि मैं इसे किसी भी हालत में नहीं खोना चाहता हूँ। बट किसी ज़रूरी कॉल की वजह से लू को वहाँ पर से जाना पड़ता है, जिसकी वजह से शिन्ये वहाँ पर अकेली हो जाती है। थोड़ी देर बाद जैसे ही लू वहाँ पर से जाता है इतने में ही वहाँ पर हुआन आ जाती है शिन्ये को नुकसान पहुँचाने के लिए, और उसे अकेले देखकर उसके लिए बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है उसे मारना। वो उसके पास आकर उससे कहने लग जाती है कि लगता है कि तुम्हारे मौत मेरे हाथों से ही लिखी हुई है और अब तुम बिल्कुल भी नहीं बच सकती हो क्योंकि तुम्हारी मौत तुम्हारे सामने खड़ी हो रखी है। मैं तुम्हें कभी भी खुशी इस दुनिया में नहीं रहने दूंगी। और इसी तरीके से हम देखते हैं कि वो अपने हाथ पर इंजेक्शन लेकर आई होती है, जिसे देखकर वो कहने लग जाती है कि इस इंजेक्शन को लगाने के बाद तुम ज़िंदगी भर इसी तरीके से बेड पर लेटी रहोगी और कभी भी नहीं उठ पाओगी। पर जब वो ये सारी बातें सोच ही रही होती है इतने में ही वहाँ पर लू की एंट्री हो जाती है और लू को देखते ही वो उस इंजेक्शन को छुपा देती है। लू उससे बोलता है कि क्या छुपा रही हो तुम, तुम मुझे दिखाओ। तो हुआन उससे बोलती है कि कुछ भी नहीं, तुम गलत सोच रहे हो, मैं तो यहाँ पर अपनी बहन को देखने के लिए आई थी। जैसे ही लू उसके पास जाने वाला होता है तभी वहाँ पर जो सामान होता है नीचे गिर जाता है, जिस पर लू का ध्यान जाता है और इतने में ही जो हुआन होती है वो वहाँ पर से भागकर चली जाती है। तभी शिन्ये को भी होश आ जाता है। शिन्ये जैसे ही लू को अपने सामने देखती है तो वो उससे बात करने के लिए बिल्कुल भी राज़ी नहीं होती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि आखिरकार तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, मुझे तुम्हारी शक्ल नहीं देखनी है, यहाँ से दफ़ा हो जाओ, मुझे तुमसे नफरत है, तुम जैसे लड़के को मैं अच्छे से जानती हूँ। इस तरीके से हमें वही सीन दिखाया जाता है जहाँ पर शिन्ये का एक्सीडेंट हुआ होता है और इतने में ही वो एक लड़के को बात करते हुए सुनती है जो बोल रहा होता है कि उसे वहाँ पर मारने के लिए लू ने भेजा हुआ है। इसका मतलब कि वो शिन्ये को भी मारना चाहता था और साथ ही साथ उसके बच्चे को भी। जैसे ही वो उसको सुनती है तो उसे ऐसा लगता है कि सच में ही उसको वहाँ पर लू ने ही मारने के लिए भेजा हुआ है। वो उससे कहती है कि तुम तो इतना दिखावा करते थे कि तुम मुझसे प्यार करते हो, तो आखिरकार तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? लू उससे बोलता है कि तुम क्या बोल रही हो, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। मैं मानता हूँ कि इस सब में मेरी गलती है, मैंने तुम्हें इस तरीके से डांटा और तुम बाहर चली गई, ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। लेकिन शिन्ये उससे बोलती है कि नहीं, जो साजिश तुमने मेरे खिलाफ की ना उसकी वजह से मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। ऐसा ही कहकर जब वो वहाँ पे से जाने वाली होती है तभी लू उसे गले लगा देता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि प्लीज़ मुझे इस तरीके से छोड़कर मत जाओ, मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। लेकिन वो उसकी एक बात भी नहीं सुनती है और उसे धक्का मार देती है और लू से बोलती है कि तुम जैसे इंसान से मुझे नफरत है, जितना हो सके उतना मुझसे दूर रहो क्योंकि मैं तुमसे दूर होना चाहती हूँ। इसी तरीके से वो उसके गाल पे एक ज़ोरदार थप्पड़ लगा देती है और लू ने जो उसे इतने प्यार से रिंग पहनाई हुई होती है वो उस रिंग को अपने हाथ से निकाल कर उसे लू की तरफ फेंक देती है और उसके बाद उससे कहती है कि मुझे इस रिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, इस रिंग को उन हाथों पर पहनाओ जिसे ये पसंद है। मुझे तुम्हारी दी हुई किसी भी चीज़ से एकदम नफरत है और तुमसे भी, तुम्हारी वजह से मेरा बच्चा मर गया। तो उसकी बातों को सुनने के बाद लू को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। वो उस रिंग को उठाता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि इतनी भी बड़ी क्या गलती कर दी है मैंने। शिन्ये उससे बोलती है कि तुम यहाँ पर से जा रहे हो या फिर मैं ही यहाँ पर से जाऊँ। लू उससे बोलता है कि अगर तुम्हें मेरी शक्ल नहीं देखनी है तो कोई बात नहीं, मैं ही यहाँ पर से चला जाता हूँ। इसी तरीके से वो उस रिंग को उठाकर उसी दिन की याद करने लग जाता है जिस दिन शिन्ये को उसने वो रिंग पहनाई थी और उस दिन वो बहुत ज़्यादा खुश थे। शिन्ये को परेशानी ना हो इसलिए लू ही वहाँ पर से चला जाता है। इतने में ही वहाँ पर एक और न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम की जांग होता है और जांग जो होता है वो शिन्ये का बचपन का बहुत ही अच्छा दोस्त हुआ होता है जो अपनी फर्दर स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए अब्रॉड गया होता है। शिन्ये जैसे ही उसे देखती है तो वो उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि आखिरकार तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम तो अब्रॉड गए थे ना। तो तभी जांग उससे बोलता है कि हाँ बट अब मैं चाइना में ही हूँ, बाय the way तुम्हारी इतनी बुरी हालत किसने की? तो तभी वो उससे बोलती है कि बहुत लंबी कहानी है, अब मैं तुम्हें कैसे बताऊँ। इसी तरीके से हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पर हुआन और जैक एक दूसरे के साथ बैठे हुए होते हैं और उसके बाद कहने लग जाते हैं कि किसी भी हालत में उनको शिन्ये का काम तमाम करना पड़ेगा क्योंकि अगर वो उनकी ज़िंदगी में इसी तरीके से रही तो उनको और भी ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है और मिस्टर लू शिन्ये के जितने करीब आएगा उतनी ही उन दोनों के लिए प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी। हुआन उसे बोलती है कि तुम्हें ही किसी तरीके से मेरी बहन को मारना पड़ेगा ताकि जो चीज़ हम चाहते हैं वो हमें मिल जाए। तो उसकी बातों को सुनने के बाद जैक उसे बोलता है कि तुम बिल्कुल सही कह रही हो। तो दूसरी तरफ जो लू होता है वो सोचने लग जाता है कि आखिरकार हुआन उससे छुपा क्या रही थी, उसे इस बारे में जल्दी से पता करना पड़ेगा। तो फिर तभी उसे याद आता है कि वो तो उसकी दुश्मन है, इसका मतलब कि पक्का वो उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही थी। तो इसी तरीके से उसे 24 घंटे शिन्नी के पास ही रहना पड़ेगा ताकि उसे कोई नुकसान ना पहुंचा सके। इतने में ही हम देखते हैं कि जो जैक होता है वो डॉक्टर के कपड़े पहनकर अपने उसी मकसद को पूरा करने के लिए वहाँ पर आ जाता है जो कि हुआन पूरा नहीं कर पाई थी, इसलिए वो उस इंजेक्शन को लेकर अंदर आ जाता है।
और इस तरीके से वो उसके पास आकर कहने लग जाता है कि हर किसी से प्यार करना चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आंखें बंद कर कर तुम उस पर भरोसा करो। लगता है कि तुम बहुत ही जल्दी इस दुनिया से जाने वाली हो और ऐसा मैं पॉसिबल करूँगा। इसी तरीके से वो अपने जेब से इंजेक्शन निकालता है और उसके बाद उस पर इंजेक्शन लगाने ही वाला होता है। तो उधर ही सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हम देखते हैं कि जो मिस्टर लू होता है वो हॉस्पिटल में जाने ही वाला होता है, तब तक उसे डॉक्टर रोक लेते हैं और उसके बाद उसे कहने लग जाते हैं कि तुम कौन हो, तो तभी वो उसे बोलता है कि मैं इस पेशेंट का हस्बैंड हूँ। तो जांग उसे काफ़ी खरी खोटी सुनाता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुम्हारी ही वजह से आज इसके साथ ये सारी चीज़ें हो रही है, तुम कितने ज़्यादा बुरे हस्बैंड हो। लू उसे बोलता है कि आखिरकार तुम हो कौन जो हमारे पर्सनल मैटर में इस तरीके से इंटरफेयर कर रहे हो, मैं तुम्हें परमिशन नहीं देता हूँ हमारे पर्सनल मैटर में इंटरफेयर करने की। डॉक्टर हो तो डॉक्टर बनकर रहो, फालतू में ज़्यादा बकवास करने की तुम्हें ज़रूरत नहीं है। इतने में ही वहाँ पर शिन्ये भी आ जाती है। शिन्ये को देखने के बाद मिस्टर लू भाग कर उसके पास आता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुम ठीक हो, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, चलो अब मेरे साथ घर चलो। शिन्ये उससे बात नहीं करती है और उसके बाद डॉक्टर से कहने लग जाती है कि मुझे कुछ ज़रूरी काम से बाहर जाना है। लू उससे बोलता है कि अगर तुम्हें बाहर जाना है तो तुम मेरे साथ चलो, आखिरकार तुम इससे क्यों बोल रही हो। तो तभी वो उससे बोलती है कि ये मेरा दोस्त है और तुमसे तो लाख गुना अच्छा है, इसलिए अपना मुंह बंद रखो। थोड़ी ही देर बाद जैसे ही जांग वहाँ पर से चला जाता है तो लू शिन्ये का हाथ पकड़ता है और उसके बाद उसे कहने लग जाता है कि आखिर कब तक तुम मुझसे इस तरीके से गुस्सा रहोगी। शिन्ये को ये सब कुछ देखकर वो टाइम याद आता है जब उसने सुना था कि लू उसको और उसके बच्चे को मरवाने की कोशिश कर रहा था, इसलिए वो उसे इग्नोर मारकर वहाँ पर से जाने लग जाती है। इन सारी चीज़ों को देखने के बाद लू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। पहले वो उसे आवाज़ लगाता है, लेकिन जब शिन्ये उसकी बात नहीं मानती है तो उसके बाद वो खींच कर उसे अपने साथ लेकर आता है और उसके बाद ज़बरदस्ती उसे किस करने लग जाता है। इन सारी चीज़ों को देखने के बाद शिन्ये को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। पहले तो वो उससे अपने आप से दूर रहने के लिए बोलती है, लेकिन जब लू उसकी बातों को नहीं मानता है तो उसके बाद वो उसे एक थप्पड़ लगा देती है और उससे कहती है कि मुझसे दूर रहो, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, तुम जैसे घटिया इंसान पता नहीं क्यों मेरी लाइफ में आ गया, सच में तुम बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़ इंसान हो। इसी तरीके से वो उसे अपने आप से दूर करने लग जाती है, लेकिन दोबारा से वो उसे किस कर लेता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुम चाहे कुछ भी क्यों ना बोलो, लेकिन मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ, मैं तुम्हारा पीछा कभी भी नहीं छोड़ूंगा। तो तभी वो उससे बोलती है कि काई के हस्बैंड हो तुम मेरे, मुझे और मेरे बच्चे को मरवाना चाहते थे और तभी भी अपने आप को मेरा हस्बैंड कहते हो। तो तभी लू उससे बोलता है कि तुम्हें कोई गलतफहमी हो गई है, मैं ऐसा क्यों करूँगा, तुम ही मुझे बताओ, मैं तो खुद उस बच्चे को चाहता था, तो आखिरकार मैं उसके साथ ऐसा क्यों करूँगा। इसी तरीके से जो लू होता है वो उसके मरे हुए बेबी के सामने उसको लेकर आता है, जहाँ पर जो शिन्ये होती है उसे देखकर बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है और उसके बाद उसके पास आकर उससे कहने लग जाती है कि बेटा तुम्हारी मॉम यहीं पर ही है, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। लू उसे बोलता है कि वो ज़िंदा नहीं है, ये सब कहने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। तो तभी शिन्ये उसे बोलती है कि ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। इसी तरीके से हम देखते हैं कि लू किस तरीके से उस बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता है।
बट वो सारी हैप्पीनेस इस तरीके से उदासी में कन्वर्ट हो जाएगी, ये सब चीज़ें इन्होंने कभी भी नहीं सोची थी। शिन्ये की इस हालत को देखने के बाद लू को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। वो उसे संभलने के लिए कहता है, लेकिन वो उससे बोलती है कि मेरी इस हालत की जिम्मेदार भी सिर्फ तुम ही हो, इसलिए मेरे सामने से दफा हो जाओ। तुम यही तो चाहते थे कि मैं उदास हूँ ना, अब तो तुम्हारे दिल पे ठंडक पड़ गई होगी, इसलिए मेरी नज़रों के सामने आज के बाद कभी भी मत आना। लू उससे बोलता है कि तुम हमेशा गलत सोच रही हो मेरे बारे में, मैं तुम्हें नुकसान पहुँचाने की कभी भी नहीं सोच सकता हूँ। शिनी उसकी बातों को इग्नोर मारकर जब वहाँ पे से जाने वाली होती है तभी लू उसे अपनी गोद में उठा देता है और उसके बाद उसे अपने साथ लेकर आ जाता है। शिन्ये उसे बोलती है कि मुझे छोड़ो, लेकिन लू उसकी एक बात भी नहीं मानता है और उसके बाद उसे हॉस्पिटल के रूम में लेकर आ जाता है और उससे कहता है कि अब तुम यहाँ से कहीं भी बाहर नहीं जा पाओगी, बहुत ज़्यादा हो गया तुम्हारा। शिन्ये उससे बोलती है कि ज़्यादा मेरा नहीं लू, बल्कि मैं तुम्हारा हो गया है, मुझे तुमसे डिवोर्स चाहिए, मैं तुमसे परेशान हो गई हूँ, तुम बहुत ही बेकार इंसान हो, प्रिटेंड कुछ और करते हो लेकिन तुम्हारी रियल जो साइड है ना वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, आई हेट यू. तो फिर लू को उसकी बातों को सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उसे इग्नोर मारकर वहाँ पर से चला जाता है। तो उधर ही शिन ये जब हॉस्पिटल में होती है तभी उसको उसकी स्टेप मदर का कॉल आता है और वो उसको देखकर कहने लग जाती है कि इस जगह को पहचान गई तुम, यहीं पर ही तुम्हारी मॉम की ग्रेव है, अगर तुम यहाँ पर टाइम पर नहीं आए ना तो मैं तुम्हारी मॉम को ज़मीन से निकाल कर कुत्तों को खिला दूंगी। इस बात को सुनने के बाद शिन्ये को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो उससे बोलती है कि ऐसा कुछ भी मत करो, आखिरकार तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। तभी उसके स्टेप मदर उससे बोलती है कि अगर तुम अपनी मॉम को बचाना चाहती हो तो तुम यहाँ पर आ जाओ। वो उससे बोलती है कि मैं यहाँ हॉस्पिटल हूँ, मेरी तबीयत ख़राब है, मैं कैसे आ सकती हूँ। बट वो उसकी एक बात भी नहीं मानती है और उससे बोलती है कि अगर तुम यहाँ पर टाइम पर नहीं आई तो देख लेना, जो मैंने कहा था मैं सेम वैसा ही करूँगी। उनकी बातों को सुनने के बाद शिन्ये बहुत ज़्यादा घबरा जाती है, बट वो वहाँ पर से बाहर भी तो नहीं जा पा रही थी क्योंकि लू ने उसे वहीं पर ही बंद कर कर रख रखा था। वो ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाती है और उसके बाद कहने लग जाती है कि मॉम मैं बहुत ही बेकार लड़की हूँ, जीते जी तो आपको प्रोटेक्ट कर नहीं सकी लेकिन मरने के बाद भी आपको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रही हूँ। इसी तरीके से वो वहाँ पर जाने की सारी उम्मीदें खो देती है और वहीं पर ही बैठकर ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाती है। तभी वहाँ पर लू का मैनेजर आ जाता है जो शिन्ये को वहाँ से बाहर नहीं आने देता है। इतने में ही डॉक्टर वहाँ पर आकर उससे कहने लग जाता है कि एक पेशेंट के साथ इस तरीके से हरकतें करोगी ना तो मैं तुमको जेल में डलवा दूंगा। इसी तरीके से जो मैनेजर होता है वो लू को कॉल करता है और उसको यही सारी बातें बताता है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर उसे अपने साथ लेकर आ जाता है। शिनी उससे बोलती है कि अगर लू को पता चला कि तुमने मेरी हेल्प की है तो वो तुम्हें बिल्कुल नहीं छोड़ेगा। डॉक्टर उसे बोलता है कि तुम मेरी टेंशन मत लो और अपनी मॉम को बचाओ। ऐसा ही कहने के बाद वो उसे वहाँ पर से जाने देता है। शिनी भी भागकर वहाँ पर से चली जाती है। लू डॉक्टर के पास आकर उसे कहने लग जाता है कि मेरी वाइफ को यहाँ से भगाने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। डॉक्टर उसे बोलता है कि जो इंसान अपनी वाइफ को वाइफ की तरह ट्रीट ही नहीं करता है उसे अपनी वाइफ को वाइफ कहने का हक भी नहीं है। तो उधर ही हम देखते हैं कि शिन्ये जैसे तैसे करके वहाँ पर पहुँच जाती है जहाँ पर उसे अपनी स्टेप मदर तो दिखती है लेकिन वहाँ पर उसके फादर भी होते हैं। जैसे ही वो वहाँ पर पहुँचती है तो उसकी स्टेप मदर उसकी मॉम के बारे में बहुत ज़्यादा बुरा बोलती है और उसे देखकर वहाँ पर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और उसे बोलती है कि फाइनली तुम यहाँ पर अपनी मॉम को बचाने के लिए आ गई, हम तुम्हारी मॉम को सिर्फ एक शर्त पर बचाएंगे।
और वो शर्त ये है कि तुम्हें एक लड़के के साथ नाइट स्पेंड करनी होगी। शिन्ये को अपने स्टेप मदर से तो कोई भी उम्मीद नहीं थी। वो अपने फादर की तरफ देखती है और उसके बाद उनसे कहने लग जाती है कि हुआ नहीं आपकी बेटी है, मैं आपकी बेटी नहीं हूँ क्या? आप अपनी बेटी को इस तरीके से अपने बिजनेस के प्रॉफिट के लिए कैसे बेच सकते हैं? तो उसके डैड उससे बोलते हैं कि मैं भी क्या करूँ, इसमें मेरी मजबूरी है। उनकी बातों को सुनने के बाद शिन्ये को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन अपनी मॉम को बचाने की खातिर वो उनकी बात को मानने के लिए तैयार हो जाती है और कुछ इसी तरीके से वो उस लड़के से मिलने के लिए चली भी जाती है, जहाँ पर वो लड़का उसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश होता है। और जैसे ही वो वहाँ पर आती है तो उसे वहाँ पर आते ही वो ड्रिंक करने के लिए बोलता है और उससे कहता है कि मुझे ड्रिंक करती हुई लड़कियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बट शिन्ये को उसका कैरेक्टर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए वो उसे अवॉइड कर रही होती है। वो वहाँ पर से भागने वाली होती है, तभी वो लड़का उसे परेशान करने लग जाता है। इतने में ही वहाँ पर लू की भी एंट्री होती है जो शिन्ये को बचा लेता है। उस लड़के ने शिन्ये को ज़बरदस्ती अल्कोहल पिला दी थी, जिसकी वजह से उसको थोड़ा-थोड़ा नशा होने लग गया था। इसी तरीके से उसके नशे को कम करने के खातिर लू उसको बाथ टब में डाल देता है, लेकिन उस पर बिल्कुल भी असर नहीं होता है। वो उसका हाथ पकड़ लेती है और उसके बाद उसे कहने लग जाती है कि आखिरकार तुम मेरे साथ ऐसा क्यों करते हो, पहले मेरे साथ गलत किया उसके बाद मुझे छोड़कर जा रहे हो, मेरे ही साथ रहो। तो इसी तरीके से वो उसी के सामने आ जाता है और ये दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ पूरी नाइट स्पेंड करते हैं। नेक्स्ट डे जैसे ही लू को होश आता है तो वो देखता है कि शिन्ये वहाँ पर से तैयार होकर जा रही होती है। लू उसे रोकता है, तभी शिन्ये उससे बोलती है कि कल रात को जो कुछ भी हुआ उसे माइंड मत करना, मैं ड्रिंक में थी, लेकिन ये मत सोचना कि मैं तुम्हें अभी भी पसंद करती हूँ, तुम जैसे इंसान को मैं कभी भी पसंद नहीं करूँगी जिसने मेरी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। लू उससे बोलता है कि मैं जानता हूँ कि तुम्हारे घर वाले तुमसे तुम्हारा सब कुछ छीनना चाहते हैं, लेकिन तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मेरे पास सारा सबूत है जिससे प्रूफ हो जाएगा कि वो सारी चीज़ें तुम्हारी ही है। शिन ये उससे बोलती है कि अपने काम से मतलब रखो और मेरे काम में इंटरफेयर मत करो, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से वो वहाँ पर से चली जाती है। तो दूसरी तरफ आज वो दिन था जब शिन्ये सभी के सामने ये साबित कर देती कि वो कंपनी उसकी मॉम की थी। उसका दोस्त उसको कुछ पेपर्स देता है जिसकी वजह से सारी चीज़ें साबित भी हो जाती। इन सारी चीज़ों को देखने के बाद शिन्ये उसे thank you बोलती है। तो दूसरी तरफ हम देखते हैं कि शिन्ये के फादर जो होते हैं वो सभी के सामने बोलते हैं कि भले ही मेरी वाइफ ने इस कंपनी को स्टार्ट किया था, लेकिन बड़ी ही सेट वे में मुझे बोलना पड़ रहा है कि उसकी डेथ हो गई है और उसकी डेथ के बाद अब मुझे ही इस कंपनी को संभालना पड़ेगा। तो क्या आप सभी मुझे इस कंपनी का प्रेसिडेंट बनाना चाहते हैं? उसकी बातों को सुनने के बाद जो सभी मेंबर होते हैं वो उसका साथ देते हैं और उसको ही कंपनी का प्रेसिडेंट बनाने ही वाले होते हैं। इतने में ही वहाँ पर एंट्री हो जाती है शिन्ये की। शिन्ये वहाँ पर आती है और उसके बाद उनसे कहने लग जाती है कि ये कंपनी मेरी मॉम की है और उनकी बेटी के होते हुए मैं इस कंपनी को किसी बेकार इंसान के हाथों में नहीं जाने दूंगी। मेरे हाथ में बहुत सारे प्रूफ्स हैं जिनकी वजह से आप सभी को पता चल जाएगा कि ये कंपनी मेरी मॉम की है और ये कितने बुरे इंसान हैं, ये कंपनी के लिए अपनी वाइफ को मार सकते हैं। तो आप सभी खुद ही सोचिए कि आप सभी के साथ क्या करेंगे। और कुछ इसी तरीके से वो सभी के सामने उन सबूत को पटक देती है। जैसे ही उसके स्टेप मदर वो सारे सबूत देखती है तो वो हंसने लग जाती है और उसके बाद उनसे कहने लग जाती है कि ये सारे सबूत तो फेक हैं। तो इसी तरीके से जो उसके फादर होते हैं वो उसे एक थप्पड़ मारने वाले होते हैं, तभी वहाँ पर डॉक्टर आ जाता है और उनका हाथ पकड़कर उनसे कहने लग जाता है कि मेरे होते हुए आप इसे टच तक नहीं कर सकते हैं, तो आपके थप्पड़ मारने की हिम्मत कैसे हुई। तभी उसकी स्टेप मदर कहने लग जाती है कि दोबारा से तुमने एक लड़के को अपने जाल में फंसा लिया। तो इसी तरीके से जो उसके फादर होते हैं वो वहाँ पर एक लड़की को बुलाते हैं और वो लड़की सभी के सामने ये बोलती है कि ये जो फेक पेपर शिनी ने पकड़ रखे हैं वो उसी ने बना रखे हैं शिनी के कहने पर। और इस-, इसी तरीके से वो सभी के सामने बोलती है कि ये सब शिनी ने उसे करने के लिए कहा था और इसके बदले में अच्छी खासी रकम भी दी थी उसे। तभी सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि उस लड़के को ये सब करने के लिए किसी और ने नहीं बल्कि में शिन्ये के फादर ने कहा था। और इसी तरीके से शिन्ये सभी के सामने एकदम झूठी साबित हो जाती है। और फिर क्या था, आग में घी डालने के लिए शिन्ये की स्टेप मदर तो थी। इसी तरीके से जैसे ही वो शिन्ये को कंपनी से बाहर फेंकने वाले होते हैं तभी वहाँ पर लू की एंट्री होती है और उसके बाद उनसे कहने लग जाता है कि भले ही इसके पास फेक सबूत है लेकिन मेरे पास असली सबूत है। और हाँ, ये सब मत सोचना कि ये सब बनाने के लिए मुझे किसी ने कहा है, ये असली सबूत है और जो मेरी वाइफ को बचाने के लिए मैं लेकर आया हूँ। मेरे पास इस बात का भी सबूत है कि किस तरीके से आप दोनों ने शिन्ये की मॉम को इतनी दर्दनाक मौत दी। तो तभी वो कहने लग जाती है कि ये सब क्या बोल रहे हो तुम बेटा, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है,
तुम भी इस लड़की का साथ दे रही हो, ये बहुत ही बेकार लड़की है, देखना तुम्हारा यूज़ करने के बाद तुम्हें भी फेंक देगी। तो लू बोलता है कि जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ ना वो बिना सबूत के बेस पे नहीं बोल रहा हूँ, मेरे पास सारे सबूत है। इस तरीके से वो वहाँ पर ओरिजिनल पेपर तो नहीं लेकिन हाँ उनकी फोटो कॉपी लेकर आ जाता है, जिसके बाद जो शिनी के डैड होते हैं वो सारी फाड़ देते हैं। और अब जब उनकी सच्चाई सामने आ गई थी तो वो सारा ब्लेम शिन्ये की स्टेप मदर पर डाल देते हैं और इस तरीके से दोनों के बीच में झगड़ा होने लग जाता है। लू उनसे कहता है कि जिस लड़की पर आप ब्लेम डाल रही थी ना वो कोई और नहीं है बल्कि मैं मेरी वाइफ है, इसलिए आज से पहले उसके बारे में कुछ भी कहने से करने से पहले सौ बार सोचना। इसी तरीके से शिन्ये भी अपने डैड के मुंह में एक ज़ोरदार थप्पड़ लगाती है और उसके बाद उनसे कहने लग जाती है कि आप डैड कहलाने के बिल्कुल भी लायक नहीं हो, मुझे शर्म आती है आपको अपना डैड कहने में, आपने ही मेरी मॉम को मारा, आखिरकार आप इतने ज़्यादा निर्दय कैसे हो सकते हैं। तभी लू उनसे बोलता है कि इनको पुलिस खुद संभाल लेगी, तुम टेंशन मत लो, हम यहाँ से चलते हैं। थोड़ी देर बाद जो लू होता है वो शिनिये को गले लगा लेता है और उसके बाद उससे कहता है कि मेरे होते हुए तुम्हें कोई भी परेशान नहीं कर सकता है।
इसी तरीके से वो हुआन को वहाँ पर बुलाकर ये भी साबित कर देता है कि उसको मरवाने की कोशिश उसने नहीं की थी और बल्कि में उसका एक्सीडेंट होने के पीछे भी उसका कोई हाथ नहीं था। शिन्ये को जैसे ही ये बातें पता चलती है तो उसे लू के लिए बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और उसके बाद वो गले लगा देती है उसको। तो थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि जो लू होता है वो शिन्ये को उसकी मॉम की ग्रेव के सामने लेकर आया होता है, जहाँ पर शिन्ये को बहुत ही अच्छा लगता है और उसके बाद वो अपनी मॉम से माफ़ी भी मांगती है और उनसे बोलती है कि फाइनली उन्होंने लू से शादी कर ली है और बहुत ही जल्द जितनी भी चीज़ें उन दोनों के बीच में इस तरीके से बिखर गई थी वो उन सारी चीज़ों को संभाल लेगी। थोड़ी देर बाद वो लू की तरफ देखकर उसको thank you बोलती है उसकी हेल्प करने के लिए। लू उससे बोलता है कि कोई बात नहीं, इसी तरीके से वो उसे गले लगा लेती है।
तो इसी तरीके से शिन्ये अपना सारा सामान लेने के लिए अपने घर पर जाती है ताकि वो लू के घर पर शिफ्ट हो सके और लू से कहती है कि इस घर से अब मेरा कोई लेना देना नहीं है, जहाँ मुझे कोई प्यार नहीं करता है तो मैं यहाँ रहकर क्या करूँगी। तो तभी लू उससे बोलता है कि तुम बहुत ज़्यादा थक गई होंगी, तो एक काम करो कि तुम जाकर आराम कर लो, तुम्हारा सामान मैं पैक कर लेता हूँ। इसी तरीके से जब वो उसका सामान पैक कर रहा होता है तभी उसे वहाँ पर एक डायरी मिलती है और उसमें शिन्ये की बचपन की फ़ोटो होती है और उन फोटोज़ को देखने के बाद लू को ऐसा लगता है कि उसने कहीं बचपन में उसे देख रखा है। इस तरीके से हमें उनका बचपन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर लू बहुत ज़्यादा गरीब होता है, उसे भूख लगी होती है बट उसके पास खाना खाने के लिए कुछ भी नहीं होता है। इतने में ही वहाँ पर हमारी शिन्ये आती है और उसको एक ब्रेड देती है। इन सारी चीज़ों को देखने के बाद लू को याद आ जाता है कि जिस लड़की ने उस टाइम पर उसको ब्रेड दिया था वो कोई और नहीं थी बल्कि मैं यही लड़की है। तो इस तरीके से ये सारी बात याद दिलाने के लिए वो शिन्ये को अपने साथ वहीं लेकर आता है जहाँ पर वो बचपन में रहा करते थे। उस जगह को देखने के बाद शिन्ये उससे कहने लग जाती है कि यहाँ पर तो मैं बचपन में रहती थी, तुम्हें कैसे पता है इस जगह के बारे में। और उस जगह को देखकर उसे ये भी याद आता है कि इसी जगह पर उसने एक गरीब लड़के को रोटी दी थी। उसकी रोटी लेने के बाद वो लड़का वो बोलता है कि जब मैं बड़ा होऊंगा तो मैं तुम्हें पक्का इससे डबल पैसे दूंगा और इसी तरीके से वो उसे अपना एक लॉकेट भी देता है ताकि जब वो बड़ा हो जाए तो वो उसे इजीली पहचान सके। तो इसी तरीके से ये सारी बातें जब वो याद कर रही होती है तो इतने में ही वहाँ पर एक लड़का आता है जो पीछे से लू के सर पे ज़ोरदार डंडा लगा देता है, जिसकी वजह से वो वहीं पर ही बेहोश हो जाता है। थोड़ी देर में शिन्ये जैसे तैसे करके वहाँ पर लोगों को बुलाती है और उसे थोड़ी ही देर बाद हॉस्पिटल लेकर जाती है। वो हॉस्पिटल के बाहर खड़े होकर बस यही प्रे कर रही होती है कि जल्द से जल्द लू को होश आ जाए ताकि वो उसके साथ ये सारी बातें शेयर कर सके कि जिस लड़की से वो बचपन में मिला था वो कोई और नहीं थी बल्कि मैं शिन्ये ही थी। तभी सांग बाहर आता है। वो बोलती है कि उसकी तबीयत कैसी है, तो वो उससे बोलता है कि उसकी तबीयत तो बहुत ज़्यादा ख़राब है और ठीक होने के चांस भी बहुत ज़्यादा कम है, बट मैं मेरी पूरी कोशिश करूँगा। तो वो उससे बोलती है कि तुम कुछ भी कर कर लू को ठीक कर दो प्लीज़, मैं तुमसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ। इसी तरीके से दिन पे दिन बीतते जाते हैं लेकिन लू ठीक नहीं होता है। तो उसके बाद वो लू के पास आती है और उससे कहने लग जाती है कि देखना बहुत ही जल्द तुम ठीक हो जाओगे और तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मैं तुम्हारा तब तक वेट करूंगी जब तक तुम ठीक नहीं हो जाते हो। तभी लू को होश भी आ जाता है और यही सब कुछ देखकर शिन्ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, लेकिन उसे क्या पता था कि लू को होश तो आ गया है लेकिन वो अपनी याददाश्त खो बैठा है। तो जैसे ही उसकी तरफ देखता है तो उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि आखिरकार तुम कौन हो, मुझसे दूर रहो, मेरे पास मत आओ उस तरीके से, वैसे भी मेरी शादी हो चुकी है। तो वो उससे बोलती है कि तुम्हारी शादी किसी और से नहीं बल्कि मैं मुझसे हो रखी है। तभी लू उससे बोलता है कि तुम कौन हो, मेरी शादी तुमसे नहीं हुई है बल्कि मैं मेरी शादी सैम नाम की लड़की से हुई है। जैसे ही वो ये सारी बातें सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा शॉक हो जाती है। वो उसे याद दिलाने की कोशिश करती है लेकिन उसे कुछ भी याद नहीं आता है। इसी तरीके से वो डॉक्टर से मिलती है जहाँ पर वो उसे बोलता है कि बहुत ही रेयर केस में इसको अपनी मेमोरी याद आ सकती है, तुम्हें वही सारी चीज़ें करनी पड़ेगी जो सब चीज़ें पास्ट में हुई थी जिसकी वजह से शायद इसकी याददाश्त वापस आ सके।
तो इस तरीके से वो लू को थोड़ी ही देर बाद बाहर से देख रही होती है और सोच रही होती है कि पता नहीं कब लू को उसकी याददाश्त वापस आएगी। वो भी क्या दिन थे जब वो उसके साथ इतनी ज़्यादा खुश थी। बट जब कभी भी वो खुश होते हैं तभी ना तभी उनके प्यार को किसी ना किसी की नज़र लग जाती है। इस तरीके से जब वो दिन भर लू को ही देखती रहती है तभी उसका दोस्त वहाँ पर आता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि लू के ठीक होने के चांसेस ओनली वन परसेंट है और तुम अभी भी इसी का इंतज़ार करना चाहती हो, अपने लिए कोई दूसरा लड़का ढूंढ लो, क्योंकि लू का इतने टाइम तक इंतज़ार करना बेकार ही है। तो तभी वो उससे बोलती है कि नहीं, लू के अलावा ना तो मैंने कभी किसी लड़के के बारे में सोचा है और ना ही सोचूंगी, उसी के बारे में मैं सोचती हूँ और उसी से शादी भी करूँगी। थोड़ी देर बाद वो उसे घर पर लेकर आ जाते हैं जहाँ पर जो लू होता है वो व्हील चेयर में बैठा हुआ होता है। शिन ये उसे सारे डॉक्यूमेंट्स दिखाती है कि उसकी शादी उससे हो चुकी है, लेकिन वो उसकी बातों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करता है। थोड़ी देर बाद वो उसके क्लोज आती है और उन्हीं सारी चीज़ों को रिपीट करने की कोशिश करती है जो कि उनके साथ पहले भी हुई थी, ताकि लू को सारी बातें याद आ सके। और वो उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि भले ही तुम्हें अभी कुछ भी याद नहीं है, पर तुम देखना मैं बहुत ही जल्द तुम्हारी याददाश्त वापस लेकर आ जाऊंगी। लू उससे बोलता है कि ठीक है, जब याददाश्त वापस आएगी वो तब की बात है, लेकिन फिलहाल के लिए मुझसे दूर रहो। और ऐसा ही कहने के बाद वो वहाँ पर से चला जाता है। थोड़ी देर बाद वो बेडरूम पे उसका वेट कर रही होती है और सेम वही सारी चीज़ें क्रिएट करती है जिस दिन पहली बार वो उससे मिली थी, और उसके सामने सेम वैसे ही एक्टिंग भी करती है, लेकिन लू पर इसका भी कोई असर नहीं होता है, उसे कुछ भी याद नहीं आता है। और उसके बाद वो उसे कहने लग जाता है कि ये क्या फालतू के काम कर रही हो, मेरे रूम से निकल जाओ। तो उधर ही हम देखते हैं कि जैक का जो दोस्त होता है वो उसे बताता है कि तुम्हारे अंकल की तो याददाश्त खो चुकी है। तो इन सारी बातों को सुनने के बाद जैक बड़ा खुश हो जाता है क्योंकि उसको एक मौका मिल गया था दोबारा से शिनिये से अपना बदला लेने का। इसी तरीके से वो उनके घर पर जाता है और उसके बाद उससे बोलता है कि मैं अपने अंकल के लिए फ्रूट लेकर आया हूँ, मैंने सुना है कि उनकी याददाश्त चली गई है। शिनिये उससे बोलती है कि वो अभी घर पर नहीं है, निकल जाओ यहाँ पे से। तो जैक उससे बोलता है कि अच्छा, बट मुझे तो लग रहा है कि वो अंदर ही है। इसी तरीके से वो अंकल अंकल कहने लग जाता है। तभी वहाँ पर लू भी आ जाता है और वो उसको अंदर आने के लिए बोलता है। जैक उसे बोलता है कि काफ़ी अच्छा झूठ बोल लेती हो, लेकिन तुम्हारा झूठ पकड़ा गया। इसी तरीके से वो ज़बरदस्ती अंदर आ जाता है। इन सारी चीज़ों को देखने के बाद शिनिये को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। कुछ ही देर बाद शिनिये जब अपने रूम में सोने के लिए जा रही होती है, इतने में ही ज़बरदस्ती उसके रूम में जैक आ जाता है और उसके बाद वो उससे बोलती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो तभी जैक उससे बोलता है कि अपनी खोई हुई चीज़ ढूंढने के लिए आया हूँ, तुम्हें और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को। इसी तरीके से वो उसे बेड पर धक्का देता है और उसके साथ ज़बरदस्ती करने लग जाता है। शिन ये बार बार लू को बुलाती है। पहले तो लू सुनता नहीं है, लेकिन जैसे ही वो उसकी चीख सुनता है तो उसके बाद उसे उसी दिन की याद आती है जिस दिन वो उससे पहली बार मिला था। इसी तरीके से ज़ोर से उसका सरदर्द होने लग जाता है। तो दूसरी तरफ जैक शिन्ये से बोलने लग जाता है कि कितना भी चिल्ला लो, वो यहाँ पर तुम्हें बचाने के लिए नहीं आएगा, क्योंकि उससे अब तुमसे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तुम चाहे मर भी जाओ लेकिन वो तुम्हारी हेल्प कभी भी नहीं करेगा। तो उसकी बातों को सुनने के बाद शिन्ये उससे बोलती है कि वो तुम्हारी तरह नहीं है। तो जैक उसके साथ फिर से बदतमीजी करने लग जाता है। तभी वहाँ पर लू का मैनेजर आ जाता है और उसके बाद कहने लग जाता है कि आखिरकार आप ये मैडम के साथ क्या कर रहे हैं। तो जैक उससे बोलता है कि मैनेजर हो, मैनेजर बनकर रहो, ज़्यादा मत बनो, नहीं तो तुम्हें भी जॉब से निकलवा दूंगा। वैसे भी अब तो अंकल को कुछ होश नहीं है, उनकी सारी जिम्मेदारी मुझे ही संभालनी पड़ेगी। ऐसा ही कहने के बाद वो वहाँ पर से चला जाता है। तो उधर ही शिनी उससे पूछती है कि लू कहाँ है। वो घर पर लू को ढूंढ रही होती है, तभी लू वहाँ पर ज़मीन पर बेहोश पड़ा हुआ होता है। थोड़ी देर बाद वो डॉक्टर को घर पर बुलाते हैं, जहाँ पर उसे पता चलता है कि लू ने काफ़ी ज़्यादा अपने दिमाग में जोर डालने की कोशिश की, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गया। तभी शिनी उससे बोलती है कि देखना बहुत ही जल्द तुम्हें सब कुछ याद आ जाएगा, तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो। तो जब वो यही सारी बातें बोल रही होती है, इतने में ही लू को होश भी आ जाता है और उसके बाद वो उसे देखकर कहने लग जाता है कि मुझे सब कुछ याद आएगा नहीं, बल्कि मैं मुझे सब कुछ याद आ चुका है। भले ही उसे ये तो याद आ गया था कि शिनी उसकी वाइफ है, लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी थी जो उसे याद नहीं थी। जैसे ही उसकी याददाश्त थोड़ी बहुत वापस आती है तो उसके बाद शिन्नी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और उसके बाद उससे बोलती है कि देखना अब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो। तभी मैनेजर वहाँ पर भाग कर आता है और उसके बाद उनसे कहता है कि जैक ने ऑफिस में मीटिंग बुलाई है, जहाँ पर उसने कंपनी के हर मेंबर को बुलाया है और वो अपने आप को कंपनी का प्रेसिडेंट अनाउंस करना चाहता है, क्योंकि उसको ऐसा लग रहा है कि अब आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो उसकी बातों को सुनने के बाद लू खड़ा होता है, भले ही उसकी हालत ख़राब होती है, लेकिन जैसे तैसे करके वो ऑफिस पे चला ही जाता है, जहां पर जैक सभी को ये बोलता है कि लू का एक्सीडेंट की वजह से उसकी याददाश्त जा चुकी है, जिसकी वजह से उसे कुछ भी याद नहीं है। तो ऐसा इंसान हमारी कंपनी का प्रोजेक्ट क्या ही संभालेगा। इतने में ही वहाँ पर लू की एंट्री होती है। जैक उसे देखकर घबराता तो है, लेकिन सबके सामने उसे अपने आप को राइट प्रूव भी तो करना था, इसलिए वो सबके सामने बोलने लग जाता है कि तुम इस इंसान पर क्या भरोसा कर सकते हो, इसको तो अपनी एंगेजमेंट डेट ही याद नहीं है, तो इसको हमारी कंपनी के बारे में क्या पता होगा, और वैसे भी अभी हमारे पास इतने इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट आने वाले हैं तो हमें उसे भी संभालना है। तभी लू उसको अपनी रिपोर्ट्स दिखाता है, जहां पर साफ-साफ लिखा हुआ होता है कि अब वो मेंटली बिल्कुल ठीक है। तो इसी तरीके से वो उससे बोलता है कि अगर तुम इतने ही ठीक हो तो ज़रा बताओ कि तुम्हारी इसके साथ एंगेजमेंट कब हुई थी। लू को आधी बातें याद थी लेकिन आधी बातें याद नहीं थी, इसलिए उसको ये भी नहीं पता था कि उसकी एंगेजमेंट कब हुई थी। इतने में ही जो शिनी होती है वो जानबूझ के अपनी रिंग नीचे गिरा देती है। जैसे ही लू उसकी रिंग उठाने के लिए झुकता है तो उसकी रिंग को देखने के बाद उसे सब चीज़ें याद आ जाती है और इसी तरीके से वो सभी के सामने बता भी देता है कि उसकी एंगेजमेंट कब हुई थी।
नीचे
इन सारी चीज़ों को देखने के बाद जैक बहुत ज़्यादा हैरान होता है। तभी लू उससे बोलता है कि तुम्हारा खेल खत्म हुआ जैक, एक तो तुम मुझसे छोटे होना इसलिए मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, लेकिन आज के बाद ये सारी चीज़ें दोहराने की कोशिश मत करना। जैक उनसे बोलता है कि आप बहुत ज़्यादा बदतमीज़ है, देखना जिस पोजीशन पे आज आप है ना उस पोजीशन पे एक दिन मैं भी आऊँगा। ऐसा ही कहने के बाद जैक वहाँ पर से चला जाता है। तो दूसरी तरफ जो शिनिये होती है वो लू के पास आकर उससे कहने लग जाती है कि अब सब कुछ ठीक होगा, तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, हम दोनों के दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे और हमारे बीच में अब कोई भी तीसरा नहीं आएगा। जैसे ही वो ये सारी बातें बोलती है तभी लू को कॉल आता है और उसको पता चलता है कि उसकी बचपन की दोस्त जिसका नाम की सैम है उसको ब्लड कैंसर है और वो हॉस्पिटल में एडमिट हो रखी है। उसको देखने के लिए वो भी हॉस्पिटल में पहुंच जाता है। सैम उसको देखते ही उस पर चिपकने लग जाती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि मैंने तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस किया। इतने में ही वहाँ पर जो शिनिये होती है वो भी आ जाती है और शिनिये जैसे ही उन दोनों को इतने क्लोज देखती है तो उसे काफ़ी ज़्यादा जेलेसी फील होती है और वो कहने लग जाती है कि गलत टाइम पे आ गई मैं। ऐसा ही कहने के बाद वो वहाँ पर से जब जा रही होती है तभी लू उसका पीछा करते हुए उसके पास आ जाता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुम्हें टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, दरअसल में वो मेरे बचपन की दोस्त है, इससे ज़्यादा वो और कुछ भी नहीं है। तो जब वो इसी तरीके से शिनिये को समझा रहा होता है इतने में ही वहाँ पर सैम की भी एंट्री हो जाती है और सैम उसको देखकर उससे कहने लग जाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम सोच रहे हो, हम दोनों तो बस बहुत अच्छे दोस्त हैं, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं, तुम बिल्कुल भी गलत मत समझो। शिनिये उसको देखकर समझ जाती है कि ये उनकी ज़िंदगी में आई उन दोनों को दूर करने के लिए है। इसी तरीके से नेक्स्ट डे जैसे ही वो उसके लिए फ्रूट लेकर आती है तभी वो उसे अपने असली चेहरा दिखाई देती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, लू मेरा है और वो मेरा ही रहेगा, मैं उसे तुम्हारा कभी भी नहीं होने दूंगी, भले ही तुम दोनों की शादी हो गई है लेकिन वो अभी भी प्यार मुझसे करता है। शिनिये उससे बोलती है कि रात को सपना देख लिया, क्या भी प्यारा सपना था लेकिन पूरा नहीं हो सकता है। उसकी बातों को सुनने के बाद सैम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उसे एक जोरदार थप्पड़ मार देती है। फिर क्या था, शिनिये भी उसे एक थप्पड़ मार देती है। तभी वहाँ पर लू की भी एंट्री हो जाती है और वो उससे कहने लग जाता है कि तुमने मुझे कहा था कि तुम्हें ब्लड कैंसर है, लेकिन रिपोर्ट्स देखो, इसमें तो साफ साफ बता रखा है कि तुम्हें कुछ भी नहीं है, तुम मुझसे झूठ बोल रही थी। तो तभी सैम उससे बोलती है कि मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रही थी, मैं तो सिर्फ मजाक कर रही थी, तुम जानती हो कि बचपन से मुझे प्रैंक करने में कितना ज़्यादा मज़ा आता है और ये सब तो मैंने सिर्फ इसीलिए किया ताकि मैं तुम्हारा रिएक्शन देख सकूँ, ना कि कुछ गलत में मैंने किया। तुम मुझे बचपन से जानते हो और तुम्हें ये भी पता है कि मैं ऐसा कभी नहीं कर सकती हूँ, अपनी वाइफ को समझाओ थोड़ा। लगता है कि तुम्हारी वाइफ मुझसे गुस्सा हो गई है, ओके मैं उससे सॉरी बोलने के लिए उसे अपना महंगा सा ब्रेसलेट देना चाहती हूँ। इस तरीके से वो ब्रेसलेट ढूंढने लग जाती है लेकिन वहाँ पर उसे ब्रेसलेट नहीं मिलता है, जिसकी वजह से वो शिनिये पर ये इल्ज़ाम लगाने लग जाती है कि शिनिये ने उसका ब्रेसलेट चुरा लिया है। इस तरीके से वो उसके बैग पर ब्रेसलेट चेक करने के लिए भी बोलती है। लू से बोलता है कि ये क्या बकवास कर रही हो तुम, तो शिनिये उससे बोलती है कि चेक करने दो, कौन सा कि मैंने सच में ही ब्रेसलेट चुरा रखा है। इसी तरीके से वो अपना बैग लेती है और उसके अंदर जितना भी सामान होता है सारा सामान को नीचे गिरा देती है, लेकिन उसे ब्रेसलेट कहीं पर भी नहीं मिलता है। लेकिन बिना उसका सामान दे के ही जो सैम होती है कहने लग जाती है कि देखो मैंने कहा था ना कि इसके बैग में ब्रेसलेट होगा, कितनी बड़ी झूठी है ये चोर कहीं की। तभी लू नीचे देखता है और उसके बाद कहने लग जाता है कि ब्रेसलेट कहाँ है, तुम्हें बड़ा दिख रहा है। तो सैम जब देखती है तो वहाँ पर सच में ब्रेसलेट नहीं होता है। सैम कहने लग जाती है कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, मुझे लग रहा है कि ब्रेसलेट इसी ने छुपा रखा है बट कहीं और छुपा रखा है, वरना आखिरकार मेरा ब्रेसलेट कहाँ जाएगा। तो तभी शिनिये उससे बोलती है कि कहीं इस सब के पीछे तुम्हारी प्लानिंग तो नहीं है, तभी इतना श्योर होकर बोल रही हूँ कि मैंने छुपाया है। और एक बार दूसरों पर इल्ज़ाम लगाने से पहले खुद के पॉकेट्स पे चेक कर लेने चाहिए।
क्या पता गलती से तुमने अपने ही पॉकेट पे रख दिया हो और उसके बाद मुझ पर इल्ज़ाम लगाने लग गई हो। तो इसी तरीके से हमें वो सीन दिखाया जाता है जहाँ पर शिन्ये अपना बैग रखकर चली जाती है। इतने में ही वहाँ पर सैम आती है और उसके बैग पे ब्रेसलेट रख देती है। जैसे ही शिन्ये वहाँ पर आती है तो वह ऐसे बिहेव करने लग जाती है जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ है। तो तभी शिन्ये उस ब्रेसलेट को दोबारा से उसके पॉकेट पे रख देती है। बट जब सैम अपने पॉकेट पे चेक करती है और उसे वो ब्रेसलेट वहीं पर ही मिलता है तो वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और उसके बाद कहने लग जाती है कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। लू उसे बोलता है कि सच में तुमने मुझे आज बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट किया, ध्यान रखना कि आज के बाद इस तरीके से मेरी वाइफ पर कुछ भी गलत एलिगेशन मत लगाना, क्योंकि मैं अपनी वाइफ के खिलाफ एक फालतू शब्द भी नहीं सुन सकता हूँ, तो इसीलिए तुम समझी ये सब चीज़ें मत करना। ऐसा ही कहने के बाद वो जैसे ही बाहर पर जाता है तो तभी वो शिन्ये का हाथ पकड़ लेता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि सॉरी मेरी दोस्त ने तुम्हारे लिए ये सारी बातें कही, बट वो मेरी बचपन की दोस्त है, उसने मेरा बचपन से ही बहुत ध्यान रखा है, मैं उसे इस तरीके से छोड़ भी तो नहीं सकता हूँ। I hope कि तुम सब कुछ समझोगी। ऐसा ही कहने के बाद वो शिन्ये को गले लगा देता है। तो कुछ ही देर बाद हम देखते हैं कि जो सैम होती है वो शिन्ये से माफ़ी मांगने के लिए उसे एक बार पर लेकर आती है और उसके बाद उसे कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा बुरा कहा ना, तो इसलिए तुम इस ड्रिंक को पी लो, मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। शिन्ये उसे बोलती है कि चलो इतने प्यार से तुम मुझे ये ड्रिंक दे रही हो तो मैं इसे पी लेती हूँ। ऐसा ही कहने के बाद वो उस ड्रिंक को पी भी लेती है, लेकिन उसको पीने के बाद ही उसे चक्कर आने लग जाते हैं क्योंकि सैम ने उस पर ड्रग मिलाया हुआ था और ये सब कुछ उसके प्लान का एक हिस्सा था। वो अपने आदमी को कॉल करती है और उसके बाद उसे कहने लग जाती है कि जो कुछ मैंने तुम्हें करने के लिए कहा है उस सबको तैयार रखना और कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। ऐसा ही कहने के बाद वो कॉल काट देती है। तो उधर ही हम देखते हैं कि जो शिनिया होती है उसने वो ड्रिंक नहीं पिया होता है। तो थोड़ी देर बाद वो सैम को ही बेहोश कर देती है और उसके बाद उसके हाथ से फ़ोन लेती है और उसे उसी रूम में छोड़कर आ जाती है जिस रूम में उसने उसे छोड़ने की प्लानिंग की थी। थोड़ी देर बाद सैम की आंखें खुलती है तो वो उसी आदमी के साथ लेटी हुई होती है जिसको उसने एक काम दिया था। वो उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, ये पैसे लो और किसी को भी मत बताना कि हमारे बीच में क्या हुआ था। तो उसके बाद वो लड़का पैसे लेकर वहाँ पर से भागकर चला जाता है। सैम कहने लग जाती है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आखिरकार मैं यहाँ पर कैसे आ गई, कुछ भी याद नहीं आ रहा है। तभी वहाँ पर शिन्ये आ जाती है लू के साथ और कहने लग जाती है कि देख रहे हो तुम्हारी दोस्त किस तरीके से मुझे बेहोश कर कर मेरे साथ क्या करना चाहती थी। पर तभी जो सैम होती है वो ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा ये बोल रही है, तुम्हें लगता है कि मैं ऐसा कभी कर सकती हूँ। शिन्ये के पास इस टाइम पर सबूत नहीं होता है इसलिए वो चुप हो जाती है और थोड़ी देर बाद लू उसका हाथ पकड़कर उसको वहाँ पे से अपने साथ लेकर चला जाता है। तो उधर ही सैम को उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो तो बस वेट कर रही होती है कि किस तरीके से वो उससे बदला ले। तो थोड़ी देर बाद शिन्ये जब अकेली होती है तभी जो सैम होती है वो उसे एक रूम पे जाते हुए देख लेती है और उसके बाद उसे रोक कर उससे कहने लग जाती है कि लू सिर्फ मेरा है, उस पर गलत नजरें मत डालो।
वो मुझे बचपन से पसंद करता है, वो तुम्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है, वो तो मजबूरी में उसे तुमसे शादी करनी पड़ी। तो उसकी बातों को सुनने के बाद शिन्ये उससे बोलती है कि तुम चाहे कुछ भी बोलो, वो मेरा लीगल हस्बैंड है और इसीलिए ना तो मैं उसे कभी छोड़ सकती हूँ और ना ही मैं उसे छोड़ूंगी। उसकी बातों को सुनने के बाद सैम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो फटाफट से अपने आदमी को कॉल लगाती है और उसके बाद उससे कहती है कि वो वेटर बनकर शिन्ये के रूम में जाए और उसके बाद उससे ज़बरदस्ती करने लग जाए। इसके बदले में वो उसे बहुत ज़्यादा पैसे देगी। तो उसकी बातों को सुनने के बाद वो लड़का मान भी जाता है और इसी तरीके से सैम बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है क्योंकि उसे तो ऐसा लगता है कि बहुत ही जल्दी उसका प्लान एग्जीक्यूट होने वाला है। तो थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि वो लू को कॉल कर कर वहीं पर ही बुलाती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि शिन्ये किसी दूसरे लड़के के साथ होटल के रूम पर है। इसी तरीके से वो लू को अपने साथ लेकर आती है और ज़ोर ज़ोर से शिन्ये का दरवाज़ा खटखटाने लग जाती है। लू उससे बोलता है कि ये कह रही थी कि तुम यहाँ पर किसी लड़के के साथ हो, तो तभी शिन्ये उससे बोलती है कि तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है, तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें खुद ही भरोसा दिला देती हूँ। इसी तरीके से वो उसे अंदर लेकर आती है, जहाँ पर वो देखती है कि उसने एक लड़के के हाथ पैर बांध कर रख रखे हैं। वो उससे कहती है कि ये लड़का वेटर बनकर यहाँ पर मुझे परेशान करने के लिए आया था, लेकिन मैंने इसके हाथ पैर बांध दिए ताकि ये कुछ भी ना कर सके। बाय the way मेरे हस्बैंड को ही मुझ पर भरोसा नहीं है, तो मैं दूसरों से क्या ही एक्सपेक्टेशन रख सकती हूँ, इसीलिए प्लीज़ तुम भी मुझसे दूर रहो, मुझे तुमसे भी बात नहीं करनी है। ऐसा ही कहने के बाद वो वहाँ पर से चली जाती है।
लू
को अपनी गलती का एहसास होता है और उसके बाद वो सैम से कहने लग जाता है कि आज के बाद मेरी वाइफ पे कोई भी एलिगेशन लगाने से पहले सौ बार सोचना, क्योंकि मेरी वाइफ वैसी नहीं है जैसा तुम सोच रही हो। सैम के सारे प्लान एक एक करके फेल होते जा रहे थे, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो रात को अपनी कार के अंदर बैठी हुई होती है। इतने में ही वहाँ पर जैक आता है और जैक उसे देखकर उसकी कार का दरवाज़ा खटखटाने लग जाता है और उसके बाद उसे देखकर उसे कहने लग जाता है कि अरे तुम तो वही हो ना जो बचपन में मेरे अंकल को पसंद करती थी, क्या तुम उसे अभी भी पसंद करती हो?
और
तो तभी वो उससे बोलती है कि तुमसे मतलब निकल लो यहाँ से। जैक उसे बोलता है कि अगर तुम उसे अभी भी पसंद करती हो तो मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, वैसे भी वो मेरे अंकल है, मुझे उनके बारे में तुमसे ज़्यादा पता है, तो तुम चाहती हो मैं तुम्हारी हेल्प करूँ? सैम उसे बोलती है कि तुम सच में मेरी हेल्प करोगे? तो तभी जैक उससे बोलता है कि हाँ, बट उसके पहले हमें रास्ते से उसकी वाइफ यानी कि शिन्ये को हटाना पड़ेगा। इस तरीके से हम देखते हैं कि शिन्ये जब रास्ते पे अकेली जा रही होती है कुछ सोचते हुए, तभी वहाँ पर कुछ गुंडे होते हैं जिनको जैक बोल रहा होता है कि ये लो एसिड और उसके बाद इस एसिड को उस लड़की पे डाल देना जो यहाँ पे से आ रही है।
और
ध्यान रखना कि काम पूरा सक्सेसफुल होना चाहिए, इसके बदले में मैं तुम्हें उतने पैसे दूंगा जितने पैसे तुम चाहते हो। इसी तरीके से वो उन सारे गुंडों को शिन्ये के पास भेज देता है, जिसके बाद जो वो गुंडे होते हैं वो शिन्ये को आते रास्ते में ही रोक देते हैं और उसके बाद उससे कहने लग जाते हैं कि अब तुम्हारी ज़िंदगी ख़त्म हुई। इसी तरीके से वो उस पर एसिड फेंकने वाले होते हैं, तभी वहाँ पर लू आ जाता है और गलती से उस पर थोड़ा सा एसिड गिर जाता है। जिस सबको देखने के बाद शिन्ये बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और थोड़ी देर बाद उसको सॉरी बोलती है और उससे कहती है कि ये सब तुम्हारे साथ मेरी वजह से हुआ है। लू उससे बोलता है कि मेरी भी तो गलती थी, मैंने तुम पर ट्रस्ट नहीं किया, वैसे तुम्हारे लिए मैं इतना तो क्या इससे भी ज़्यादा दर्द सह सकता हूँ। I hope कि तुमने मुझे माफ़ कर दिया होगा। I promise कि आज के बाद मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा जिससे तुम्हें हर्ट होगा।
और इसी तरीके से जब वो शिन्ये को किस करने वाला होता है तभी वहाँ पर लू को कॉल आ जाता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि जो लड़के शिन्ये पर एसिड का अटैक करने वाले थे वो लड़के मिल चुके हैं और उसके बाद वो ही उसको बताएंगे कि आखिरकार कौन था जो शिन्ये पर एसिड का अटैक करवाना चाहता था। इन सारी बातों को सुनने के बाद लू बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और फटाफट से वहाँ पर से उठकर चला जाता है उन्हीं लड़कों से मिलने के लिए और सच्चाई का पता करने के लिए। थोड़ी ही देर बाद हम देखते हैं कि जो लू होता है उन लड़कों के सामने होता है और वो जो गुंडे होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं। पहले तो वो लू से बिल्कुल भी नहीं डरते हैं, लेकिन जब लू उनको सबक सिखाता है ना तो उसके बाद वो सभी भी लाइन पर आ जाते हैं और उसके बाद लू से माफ़ी मांगने लग जाते हैं। थोड़ी देर बाद वो उनसे कहते हैं कि उसको ये सब करने के लिए किसी और ने नहीं बल्कि उसके भाई जैक ने और, और उसके बचपन के दोस्त यानी कि सैम ने कहा था। जैसे ही लू ये सारी बातें सुनता है तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और उसके बाद उसने डिसाइड कर लिया था कि किसी भी हालत में वो अपने भाई को और उस सैम को सबक सिखा कर रहेगा ताकि उनको आज के बाद ये सब करने की हिम्मत बिल्कुल ना मिले। और इसी तरीके से वो सैम से मिलने के लिए जाता है, जहाँ पर वो उससे कहने लग जाता है कि मैंने सुना है कि तुमने शिन्ये पर एसिड अटैक करवाना चाहा। तो उसकी बातों को सुनने के बाद वो उससे कहने लग जाती है कि कैसी बातें कर रहे हो तुम, मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ। तभी वहाँ पर वो जैक को भी बंदी बनाकर लेकर आते हैं।
इन सारी चीज़ों को देखने के बाद सैम बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और वो सोचती है कि इससे पहले जैक ही उसे सारी सच्चाई बताए, उसे ही सब कुछ बता देना चाहिए ताकि वो पतली गली से वहाँ पे से निकल सके। इसी तरीके से वो कहने लग जाती है कि ये सारी चीज़ें करने के लिए किसी और ने नहीं कहा था उनको, बल्कि मैं जैक ने कहा था, मेरा तो इसमें कोई भी रोल नहीं है, ये तो मुझे बस फंसा रहा है।
उसकी बातों को सुनने के बाद जैक को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उससे कहने लग जाता है कि फालतू बकवास क्यों कर रही हो, तुम भी तो मेरे साथ इस प्लान में शामिल थी और अब इस तरीके से तुम पलट जाओगी, मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। तो तभी सैम उससे बोलती है कि फालतू बकवास मत करो, मैं तुम्हारे साथ इस प्लान में नहीं थी। और इसी तरीके से दोनों के दोनों एक दूसरे पर ही एलिगेशन लगाने लग जाते हैं। बट लू को तो पूरी सच्चाई का पता था, इसीलिए वो उससे कहने लग जाता है कि तुम भी अपनी बकवास बंद रखो, मुझे लगता था कि तुम मेरी दोस्त हो, बहुत अच्छी दोस्त हो, बट तुम बहुत ही खराब लड़की निकली। सैम उससे बोलती है कि तुम मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकते हो, भूल गए जब बचपन में तुम बहुत ज़्यादा भूखी थी तब मैंने ही तुम्हें वो ब्रेड दिया था, मैं तुम्हारी बचपन की दोस्त हूँ, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो। तो इसी तरीके से हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि जो सैम होती है वो उसे ब्रेड नहीं देती है बल्कि मैं शिन्ये देती है। लेकिन जब शिन्ये उसका नेकलेस लेकर वहां पर से जा रही होती है तभी उसका नेकलेस नीचे गिर जाता है, जिसकी वजह से जो सैम होती है वो देख लेती है और उसके बाद उस नेकलेस को उठा लेती है। और अब तक जो लू होता है उसे एक अमीर सी फैमिली ने अडॉप्ट कर लिया था और इसी तरीके से जो लू होता है वो उस लॉकेट को देखकर सीधे जाता है सैम के पास और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुमने ही मुझे ब्रेड दिया था, मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ कि बड़े होकर मैं तुमसे ही शादी करूंगा और तुम्हारे ही साथ रहूंगा। लू बहुत ज़्यादा अमीर था, इसीलिए सैम उससे झूठ झूठ कहती है कि उसी ने उसे ब्रेड दिया था और इसी तरीके से यहाँ पर दोनों की डील डन हो गई थी। बट अब ये सच्चाई भी लू के सामने आ गई थी कि वो लड़की कोई और नहीं थी बल्कि मैं शिन्ये थी और सैम तो बस बचपन से ही नाटक करती आ रही थी कि उसी ने उसे ब्रेड दिया था।
इसी तरीके से वो अपने गुंडों को वहाँ पर बुलवा कर सैम को वहाँ से भगा देता है और थोड़ी देर बाद शिन्नी के पास आकर उससे कहने लग जाता है कि बार बार मेरी वजह से तुम्हें बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है, बट मैं अब ट्राई करूँगा कि ऐसा कुछ भी ना हो। इस तरीके से जो शिन्नी होती है वो उसे गले लगा देती है। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि शिन्नी जब रास्ते से जा रही होती है तभी जैक और सैम उसको किडनैप कर देते हैं और उसके बाद उसे अपनी गाड़ी में बैठा देते हैं और उसके बाद जो जैक होता है वो कहने लग जाता है कि अब इसका काम तमाम करने में ही फ़ायदा है। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग के साथ जो जैक होता है वो शिन्ये को अपने साथ एक अंधेरे कमरे में लेकर आ जाता है, जहाँ पर कि सैम भी होती है। वो उसे बहुत ज़्यादा टॉर्चर करते हैं और उसके बाद उसे कहने लग जाते हैं कि तूने तो हमारी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, अब तू देख हम तेरी ज़िंदगी कैसे बर्बाद करेंगे। जैक उसे बोलता है कि तुम्हारी वजह से पूरा बिजनेस मुझसे छिन गया, जिसका सपना मैं देख रहा था वो सारी चीज़ें मुझसे दूर चली गई और मेरा प्यार हुआन भी जेल के अंदर है। सैम उससे बोलती है कि यही नहीं, तुम्हें ये पता है कि इसने मुझसे मेरे प्यार को भी छीन लिया, जिसका सपना मैं बचपन से देखती थी, इसने वो भी मुझसे दूर कर दिया। तो तभी वो उससे बोलती है कि वो तुमसे कभी प्यार करता ही नहीं था, सिर्फ तुम ही उस पर जाकर चिपक रही थी, समझी तुम। सैम उसे बोलती है कि ऐसा तुम्हें लगता है, लेकिन असल में तो लू मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करता था। तभी वहाँ पर लू की भी एंट्री हो जाती है और लू जैसे ही वहाँ पर आता है तो उसे देखकर वो दोनों ही बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और उसके बाद सीधे शिन्ये को पकड़ कर कहने लग जाते हैं कि अगर तुमने कुछ भी किया तो हम इस लड़की को मार देंगे और उसके बाद तुम खुश रहना। तो तभी शिन्ये उससे कहने लग जाती है कि लू तुम मेरी बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मैं ठीक हूँ, लेकिन जो कुछ भी ये तुम्हें करने के लिए कहे ना तुम वो मत करना। इसी तरीके से वो उसे एक पेपर देता है और उस पर उसे साइन करने के लिए बोलता है, जिसकी वजह से उसकी पूरी प्रॉपर्टी जैक के नाम पर हो जाए और लू उस पेपर पे साइन कर भी देता है। तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है। पुलिस को देखने के बाद वो दोनों ही बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और वहाँ पर से चले जाते हैं। लेकिन इससे पहले कि कुछ भी होता, शिन्ये को नुकसान पहुँचाने के लिए वो वहाँ पर आग लगा देते हैं। उसके हाथ बंधे हुए थे, इसलिए लू उसे बचाने के लिए वहाँ पर आता है। शिन्ये उसे बोलती है कि मुझे मत बचाओ, आग तेजी से इस तरफ आ रही है, तुम अपने आप को बचाते हुए यहाँ पे से चले जाओ, मेरी चिंता मत करो। लू उससे बोलता है कि मुझे पता है कि जिस टाइम पर मैं याददाश्त भूल गया था उस टाइम पर तुमने मुझसे एक बात कही थी कि तुम मेरा साथ कभी नहीं छोड़ोगी। जब तुम मेरा साथ कभी नहीं छोड़ सकती हो तो आखिरकार मैं तुम्हारा साथ कैसे छोड़ दूँ। मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ कि आज के बाद मैं तुम्हें कभी भी अपने आप से दूर नहीं होने दूंगा और हम दोनों के बीच में कोई भी नहीं आएगा। इसी तरीके से वो उसे बचा देता है और थोड़ी देर बाद वो दोनों के दोनों एकदम हैप्पी लाइफ जीने लग जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में नए ड्रामे के साथ। तब तक के लिए बाय।